Monday to Saturday.
Back to back classes.
Live from studio.
आज ही subscribe कीजिए Jay_mahadev_academy channel को।
चलिए हम लोग आते हैं अपने अगले क्लास में, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ है, यानी बारह है, हिंदी मीडियम। चलिए सभी लोग शेयर कर दीजिए और जो बायो वाले बच्चे हैं वो आएँगे और अच्छे से समझेंगे। और एक बात और है भाई, जो क्वेश्चन किया जाए उसका आंसर देना है आपको, ठीक है। यदि आपको उचित लगे तो आप आंसर भी दे दिया करिए, ठीक है। तो आज अनुवांशिक का लास्ट वीडियो रहेगा, ठीक है। तो सभी लोग जो है तैयार रहेंगे जवाब देने के लिए, ठीक है। चलते हैं हम लोग। देखिए जो अनुवांशिक रोग चल रहा था, अनुवांशिक रोग में हम लोग पिछले क्लास में ये पढ़े थे कि अनुवांशिक रोग में क्या होता है। माता पिता से हमें जो रोग संतति यानी संतानों में चला जाता है, अनुवांशिक रोग होता है, वो जीन के कारण होता है, सदैव जीन के कारण ही जाता है। ये बात समझिएगा आप लोग। तो देखिए हम लोग जो पढ़ रहे थे वो पढ़ रहे थे सीकल सेल एनीमिया ना, हसियाकार रुधिर, ठीक है, सीकल सेल एनीमिया, ठीक। नाम से पता चलता है हसियाकार यानी सीकल सेल एनीमिया। आपको <clears throat> पता होगा एनीमिया, एनीमिया क्या होता है, बात समझिए। ब्लड होता है, ब्लड का जो टाइप्स होता है टू टाइप्स होता है, एक होता है प्लाज्मा, ठीक है, एक होता है ब्लड कार्पोसेल, रुधिर कणिकाएँ। तो ब्लड कार्पोसेल का जो टाइप्स है वो है आरबीसी, दू-, दूसरा होता है डब्ल्यूबीसी और तीसरा प्लेटलेट्स।
ठीक है ना भाई, ये पचपन परसेंट और ये फोर्टी फाइव यानी पैंतालीस परसेंट होता है। जो मानव का ब्लड है एक तरल संयोजी ऊतक है। इस बात को समझिए, एक तरल संयोजी ऊतक है ना, नाम से ही सब कुछ एक ही लाइन में पता चल रहा है। तरल है, फ्लूइड है, बहने वाला है। संयोजी कनेक्टिव टिश्यू, टिश्यू माने क्या होगा, द ग्रुप ऑफ सेल, यानी सेलों का समूह है। तो हमारे मन में ये बात चली कि ब्लड जो तरल होता है, फ्लूइड होता है, जो बहता हुआ दिखाई देता है, वास्तव में वो सेलों का समूह होता है, यानी बहुत सारे सेलों से मिलकर बना होता है। तो इसमें देखिए, जैसे ब्लड को निकाला, ब्लड को निकाल कर हम अध्ययन करें तो उसमें क्या दिखाई देगा, बहुत सारी सेलें दिखाई देगी अलग-अलग आकार की, ठीक है, और कुछ लिक्विड उसके आसपास कुछ चारों तरफ लिक्विड दिखाई देगा। उस लिक्विड का नाम होता है प्लाज्मा, ठीक है ना भैया। और जो बहुत सारे सेलों का समूह है अलग-अलग आकार प्रकार में, वो होता है ब्लड कार्पोसेल, ठीक है। ये ब्लड कार्पोसेल किस किस फॉर्म में होती है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, ठीक है। आरबीसी में आते हैं, आरबीसी सेल होते हैं, नॉन न्यूक्लिएटेड होते हैं। नॉन न्यूक्लिएटेड का मतलब ये होता है कि इसमें जो है क्या केंद्रक यानी न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, ठीक है ना भैया। आरबीसी में केंद्रक एब्सेंट होता है। कुछ ऐसे स्तनधारी मैमेलियन ग्लैंड वाले <clears throat> जीव होते हैं जिसमें जैसे कैमल और ऊंट नाम सुने होंगे, उनके आरबीसी में न्यूक्लियस यानी केंद्रक होता है। तो अपवाद भी है, लेकिन <clears throat> अधिकांश स्तनधारियों में इसके <clears throat> केंद्रक नहीं होता, एब्सेंट होता। एब्सेंट होने की वजह क्या है? वजह यह है भैया कि अगर ये एब्सेंट रहता तो इसके अंदर हीमो, हीमोग्लोबिन अधिक मात्रा में उपस्थित होता है, है ना। तो हीमोग्लोबिन जो होता है, हीम और ग्लोबिन दो मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है। यानी इसके दो मॉलिक्यूल मतलब हीमोग्लोबिन चार चार मॉलिक्यूल जुड़ते हैं तब हीमोग्लोबिन बनाता है, ठीक। ये इलेवेंथ में पढ़े होंगे। तो हीमोग्लोबिन एक पिगमेंट्स होता है, एक रंजक होता है, जिसके कारण आरबीसी पूरा पूरा रेड दिखाई देती है। आपको बता दें, एक बूंद ब्लड में, वन ड्रॉप, एक बूंद ब्लड में आरबीसी की संख्या लगभग 26 करोड़ होती है। कितना करोड़? 26 करोड़, समझ रहे हैं। इसीलिए ब्लड को जब हम निकालते हैं, देखते हैं, तो पूरा ब्लड हमको रेड दिखाई देता है। अगर हम बात करें किसी सेल की पूरे बॉडी में, तो पूरे बॉडी में हमारे सबसे ज्यादा सेल आरबीसी की ही उपस्थित है। इस बात को समझेंगे। दूसरी बात, तो इसमें देखिए एनीमिया उस कंडीशन को कहा जाता है, यहाँ पे बात चल रही थी, एनीमिया उस दशा को कहा जाता है जब आरबीसी में हीमोग्लोबिन कम हो जाता है, ठीक है ना। आरबीसी में ब्लड में हीमोग्लोबिन कम हो जाता है तो उस कंडीशन, उस दशा को एनीमिया या हिंदी में डॉक्टर लोग इसे रक्त की कमी या खून की कमी बोलते हैं। तो एनीमिया ऐसे कंडीशन से होता है। सीकल सेल एनीमिया क्या है? ये एक अनुवांशिक रोग वाला होता है, ये जीन से होता है। बात समझिए। तो इसमें देखिए ये बताया गया एच बी ए और एच बी एस प्रबल और अप्रबल जीन होते हैं। दूसरी बात <clears throat> इसमें बताया गया कि अल्फा, अल्फा चैन, दो अल्फा चैन होती है और दो बीटा चैन होती है। बात समझिए, हीमोग्लोबिन में दो अल्फा चैन और दो बीटा चैन होती है, ठीक है, बात समझेंगे ध्यान से। तो बताया गया बीटा चैन की बात, तो बताया गया कि जो बीटा चैन होती है पॉलीपेप्टाइड चैन होती है। पॉलीपेप्टाइड चैन तब बनती है जब एमिनो एसिड किसी भी पॉलीपेप्टाइड चैन को बनने के लिए एमिनो एसिड की आवश्यकता होती है। जैसे, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि प्रोटीन के निर्माण के लिए या प्रोटीन बनने के लिए <clears throat> प्रोटीन बनने के लिए 20 यानी 20 एमिनो एसिड की आवश्यकता होती है। तो इसमें हमने बताया कि पॉलीपेप्टाइड चैन होती है, ठीक है। तो पॉलीपेप्टाइड चैन मिलकर के प्रोटीन्स बनाती है। तो हमारे मन में ये बात चल गई कि पॉलीपेप्टाइड चैन जो होती है वो वास्तव में एमिनो एसिड से मिलकर के बनी होती है। बात समझ में आ रही? हमने ये बताया कि चैन होती है, बीटा चैन और अल्फा चैन होती है, दो दो किसमें? हीमोग्लोबिन में। हीमोग्लोबिन कहाँ होता है? आरबीसी में। आरबीसी कहाँ होता है? ब्लड कार्पोसेल की बात करते हैं, फिर ब्लड कार्पोसेल ब्लड में होता है। तो हीमोग्लोबिन में बताया गया बीटा सेल होती है, इसमें बताया गया एक दो तीन चार पाँच छः सात, जैसे ऐसे मैंने बताया, ये एक है दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, छः सात आठ, ठीक है। तो देखिए इसमें ये बताया गया कि ऐसे यहाँ पे वायलिन अलग अलग एमिनो एसिड यहाँ पे जुड़ी होती है। ठीक है, इसके छह एमिनो एसिड के छठे नंबर पर ग्लूटामिक ग्लूटामिक एसिड जुड़ी होती है। ये बताया गया <clears throat> सही तरीका, यानी हीमोग्लोबिन के बीटा चैन की बात कर रहे हैं तो उसके एक से लेकर के छह तक का जो सही तरीका है चैन का जुड़ने का, यहाँ पे ध्यान देंगे कि छठवें नंबर पर क्या जुड़ा होता है, ग्लूटामिक एसिड। ठीक है, ग्लूटामिक एसिड यहाँ पे जुड़ा होता है, ये सही तरीका है। लेकिन क्या होता है, अप्रबल जीन की उपस्थिति में यहाँ पर गलती से क्या होता है कि इसको रिफ्लेक्स करके, यानी ग्लूटामिक एसिड को जीन रिफ्लेक्स कर देता है। ठीक है, रिफ्लेक्स इसको हटा करके ये सिक्स नंबर वाले स्थान पर वायलिन मॉलिक्यूल जुड़ जाता है। ठीक है, कौन सा मॉलिक्यूल जुड़ जाता है, वायलिन मॉलिक्यूल जुड़ जाता है एसिड का। तब क्या होता है, अब इसका बांड इसके बांड में अंतर आ जाता है, पहले स्थान पे भी वायलिन होता है। ये इसका सही तरीके का चयन है, ये गलत तरीके का चयन। कैसे समझेंगे, ये एक सही तरीका है, यानी सिक्स नंबर पर ग्लूटामिक एसिड जुड़ा होता है, परंतु जीन के कारण ये ग्लूटामिक एसिड के स्थान पर वायलिन आकर के मॉलिक्यूल जुड़ जाता है। जैसे ही वायलिन आकर के जुड़ता है, इन चैन के बीच, इन चैन जो बीटा चैन है, इसका बांड आपस में जुड़ने लगता है और जुड़ करके सिकुड़ने लगता है। जैसे ही जुड़ करके सिकुड़ने लगता है, जो आरबीसी का स्ट्रक्चर होता है वो हंसिए के आकार का हो जाता है, इसीलिए इसे सीकल सेल एनीमिया कहते हैं। अब क्या होगा, इसमें हीमोग्लोबिन की कमी आएगी। आपको पता है हीमोग्लोबिन का कार्य होता है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आदान प्रदान करना, ट्रांसपोर्ट करना। तब क्या होता है, इस दशा में ऑक्सीजन की क्या होता है, ऑक्सीजन लेने की क्षमता कम हो जाती है। जो रोगी होता है वो क्या करता है, ऑक्सीजन कम ले सकता है, लेकिन सामान्य कार्य कर सकता है, अर्थात मेहनत वाला कार्य नहीं कर सकता। और तब वो जब सांस लेने में उसको कठिनाई होती है, ऑक्सीजन नहीं ले पाएगा, तब रोगी की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, तो इसे कहते हैं सीकल सेल एनीमिया। बस इतनी सी बात है।
अब इसको आप जिस तरीके से समझ करके जितना भी अधिक से अधिक लिख सकते हैं लिख सकते हैं। जैसा क्वेश्चन पूछा जाता है वैसा आप इसको बता सकते हैं। इसमें पॉइंट वाली बात दो है। छठे नंबर पर ग्लूटामिक एसिड जुड़ा होता है, उसको जीन रिफ्लेक्स कर देता है, हटा करके वहां पे दूसरा वायलिन आकर के जुड़ जाता है, तब इसके पॉलीपेप्टाइड चैन की श्रृंखला में बदलाव आ जाता है, अर्थात वो आपस में बांड जुड़ने लगते हैं और वो सिकुड़ने लगते हैं। जब वो सिकुड़ने लगता है तो पूरा आरबीसी सेल सिकुड़ करके हंसिए की आकृति को ले लेता है, जिससे क्या होता है कि ऑक्सीजन लेने में कठिनाई होती है और रोगी की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, ठीक है। बायो की क्लास भैया आठ बजे आती है, जो इलेवेंथ वाले बच्चे हैं। ठीक है, अगली चलते हैं हम लोग अगले पे, दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन क्या है, बात समझिए। फिनाइल कीटोनूरिया, फिनाइल कीटोन्यूरिया, ठीक है। दूसरे स्थान पर हम चलते हैं फिनाइल कीटोन्यूरिया। फिनाइल कीटोन्यूरिया क्या है, इस बात को आप समझेंगे। ठीक है, सभी लोग ध्यान से समझेंगे। ठीक है, जिसको कोई क्वेश्चन करना अभी मैं पूछूंगा। दूसरा है फिनाइल कीटोन्यूरिया, ठीक है, ये डिजीज का नाम है, ये रोग का नाम है फिनाइल कीटोन्यूरिया। ठीक है, <clears throat> फिनाइल कीटोन्यूरिया, ठीक है, फिनाइल कीटोन्यूरिया, ठीक है ना भैया, फिनाइल कीटोन्यूरिया इस डिजीज का नाम है। <clears throat> बात समझिए, ये रोग है क्या। बताया जाता है कि <clears throat> ऐसे देखिए, बताया जाता है फिनाइल एलेनिन, एलेनिन, फिनाइल एलेनिन, ठीक है, ये क्या होता है, ब्लड में फिनाइल एनिलिन चेंज होता है टायरोसिन में। बात क्या होती है, फिनाइल एनिलिन जो होता है वो टायरोसिन में चेंज होता है। इसके लिए एंजाइम होता है फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सीलेस एंजाइम। बात समझिए, सही विधि आपको बता रहे हैं। फिनाइल कीटोनूरिया रोग क्या है? तो बताया जाता है कि भैया ब्लड में क्या होता है कि फेलाइन एलेनिन उपस्थित होता है और उसी में फेलाइन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम उपस्थित होता है। तब phenyl alanine hydroxyl hydroxyl enzyme phenyl alanine को किसमें, टायरोसिन में क्या करता है, चेंज कर देता है। ठीक है, इसको टायरोसिन में चेंज कर देता है। ये तो सही मेथड है, लेकिन क्या होता है दूसरे स्टेप की बात, अभी होता क्या है, ये जीन के कारण होता है, अप्रबल जीन के कारण। इसमें देखिए क्या होता है कि फेनाइल एलेनिनिया इसकी उपस्थिति में फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिल एंजाइम की अनुपस्थिति हो जाती है। यह एंजाइम जीन के उपस्थिति में बनता है, तब इसकी क्या होती है, अनुपस्थिति हो जाती है, ये एब्सेंट हो जाता है, नहीं बनता है। तो यही यानी फिनाइल एलेनिन किसमें चेंज हो जाता है, तो बताया गया कि ये ब्लड में उपस्थित रहता है और ब्लड में उपस्थित होकर के ये फिनाइल पायरुविक एसिड में चेंज हो जाता है। ठीक है ना, फिनाइल पायरुविक एसिड में ये चेंज हो जाता है, टायरोसिन नहीं बन पाता है। तब क्या होता है, पेशाब, पेशाब में ये निकलने लगता है, इसलिए पेशाब बदबूदार हो जाता है। अब देखिए जब बदबूदार होता है तो चेकअप करने के लिए होता है। दूसरी बात, तब व्यक्ति में क्या होता है, मानसिक बीमारी आ जाती है, मानसिक बीमारी आ जाती है। अर्थात बच्चों की बात करते हैं तो बच्चों में मंद बुद्धि होती है, मंद बुद्धि वाले बालक का जन्म होता है या मंद बुद्धि वाले बालक हो जाते हैं। ठीक है, तो इस बात को आप समझ सकते हैं। ठीक है, आप लोग बना भी लिया करिए, खत्म हो जाएगा योगेंद्र जी, आज खत्म हो जाएगी आप लोगों की बायो की क्लास जो है अनुवांशिकी की, एक दो रोग और है, ये खत्म हो जाएगा। ठीक है, परेशान मत होइए।
ठीक भाई, चलिए, तो मंद बुद्धि वाला बालक का जन्म होता है। इसमें अगर आप ऐसे एक रिएक्शन की तरह बना लेंगे तो आपको आसानी होगी। एंजाइम का नाम लिख देंगे, टायरोसिन लिख देंगे तो सही रहेगा। ठीक, अगला, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्रोमोसोमल डिजीज। ऐसा होता है कि क्रोमोसोम के गड़बड़ी पर भी कुछ रोग हो जाते हैं। ठीक है, क्रोमोसोमल डिजीज पे आते हैं तो आप लोग बताइए, पहला क्वेश्चन आपको दे रहे हैं। ठीक है, क्रोमोसोमल डिजीज में पहला क्वेश्चन है कि <clears throat> सिंड्रोम क्या होता है। मैं लिख देता हूं, सिन-, सिंड्रोम, व्हाट इज सिंड्रोम, नाम सुने होंगे। सिंड्रोम क्या होता है, यदि किसी को पता है तो कमेंट करके बता सकता है। Good evening sir, good evening भैया सभी के। चलिए, सिंड्रोम क्या होता है, तो देखिए बात बताया गया कि क्रोमोसोम, ऐसा होता है कि क्रोमोसोम के गड़बड़ियों पर, अब क्रोमोसोम जो होता है 46 होता है, अर्थात 23 पेयर 23 जोड़े में होते हैं। तो क्रोमोसोम के गड़बड़ी पर, मनुष्य में <clears throat> क्रोमोसोम के गड़बड़ी पर कुछ डिजीज हो जाते हैं। ठीक है, कुछ रोग आ जाते हैं तो उस रोग को हम लोग सिंड्रोम कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? सिंड्रोम कहते हैं। तो आप लोग सिंड्रोम बताएंगे क्या होता है सिंड्रोम। मानसिक बीमारी का मतलब ये होता है भैया आशीष यादव जी, मानसिक बीमारी का मतलब होता है कि ब्रेन के कुछ पार्ट का डिजीज ग्रस्त हो जाना, जैसे आईक्यू लेवल का कम हो जाना, ठीक है, याददाश्त कम हो जाना, ठीक है, तो मानसिक विकार हो जाता है मनुष्य में। मानसिक बीमारी यानी बहुत देर तक बातों को ना समझ पाना, ये मानसिक बीमारी का कारण हो जाता है। क्रोमोसोम में कमी या अधिकता होने से उत्पन्न रोग सिंड्रोम होता है। शिव पाठक जी, ठीक है, और जवाब देते रहा करिए। तो देखिए सिंड्रोम किस दशा को कहा जाता है, बात सही है आपकी, आपने क्रोमोसोम पे बताया। तो जैसे इसमें देखिए आपने जो क्वेश्चन आंसर बताया उस ठीक है। तो ये बताइए ए डी I S, AIDS ना, एड्स देखें, एड्स का नाम सुने तो एड्स में एस सिंड्रोम ही बता रहा है। तो एड्स में एस जो होता है सिंड्रोम को इंडिकेट कर रहा है, तो उसमें कौन सा क्रोमोसोम है भैया? <clears throat> पाठक जी बताइए, एड्स में एस सिंड्रोम को इंडिकेट करता है तो इसमें कौन सा क्रोमोसोम है? चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, आपको आगे बताते हैं। देखिए सिंड्रोम उस दशा को कहा जाता है, बात समझेंगे। एस एड्स में, एड्स का शिकार व्यक्ति में एस होता है जो सिंड्रोम को इंडिकेट करता है। तो हम परिभाषा समझेंगे। सिंड्रोम उस दशा को कहा जाता है, उस दशा को कहा जाता है, को कहा जाता है, ठीक है, जब, जब शरीर में एक साथ कई रोग, ठीक है, कई रोग अथवा कई अंग प्रभावित होते हैं तो ऐसी दशा को सिंड्रोम कहा जाता है, है ना भैया? क्योंकि एड्स को हम जब देखेंगे तो उसमें तो क्रोमोसोम का कोई बात नहीं ना, लेकिन एक बात जरूर है, हमने जो डिफिनीशन लिखा आप परिभाषा अपने से बनाइए, ठीक है ना। परिभाषा किसी बुक में लिखी हुई परिभाषा को रटने से अच्छा है समझना, आप खुद समझिए, खुद अपने से पढ़ करके परिभाषा को बना सकते हैं जो आपको जीवन पर्यंत नहीं भूल सकता है। यदि आप बुक के लैंग्वेज से लिखी हुई परिभाषा को रट लेते हैं तो आप कुछ दिनों के बाद भूल जाएँगे, ठीक है। तो हमने देखिए बताया गया सिंड्रोम उस दशा को, कंडीशन को कहा जाता है जब शरीर, जब शरीर में एक साथ कई रोग, यानी अब एड्स की दशा में देखेंगे, एड्स की कंडीशन में तो एक साथ कई रोग आते हैं क्योंकि प्रतिरक्षा प्रणाली जो होती है हमारी खत्म हो जाती है। जब एक साथ कई रोग होंगे तो कई अंग को भी प्रभावित करेगा, क्योंकि अधिकांश ये देखा गया है एक रोग एक अंग को प्रभावित करता है, है ना भाई। तो कई रोग होंगे तो कई अंग को प्रभावित करेंगे। अथवा हमने ये भी बताया जब कई अंग प्रभावित होते हैं, हम क्रोमोसोम के ऊपर ये बात किए कि कई अंग प्रभावित होते हैं, तब ऐसी दशा को सिंड्रोम कहा जाता है। ठीक है, तो ये हुई इसकी परिभाषा। तो देखिए इसमें बताया गया जो अनुवांशिकी वाले में है सिंड्रोम, हम क्रोमोसोमल की बात करते हैं तो इसमें भी एक साथ कई अंग प्रभावित होता है, है ना, इसीलिए हम लोग इसमें सिंड्रोम पढ़े। तो इसमें ये देखिए सिंड्रोम, सिंड्रोम में तो बताया गया कि भैया ऐसा होता है जब मनुष्य में क्रोमोसोम में कुछ गड़बड़ियां होती है, गड़बड़ी का मतलब जब उसकी संख्या घट जाती है, बढ़ जाती है या अधिकांश बढ़ जाती है, जोड़े में बढ़ जाती है, तब क्या होता है, शरीर के कई अंग प्रभावित होने लगते हैं, शरीर के कई अंग प्रभावित होने लगते हैं, तब उस दशा को सिंड्रोम कहा जाता है। ठीक है, तब उसे दशा को सिंड्रोम कहा जाता है। तो देखिए पहला कौन सा है, डाउन सिंड्रोम, है ना, डाउन्स सिंड्रोम। डाउन सिंड्रोम क्या होता है कमेंट करके आप बता सकते हैं। ठीक है, बाय वाले बच्चे बता सकते हैं। और आराधना जी ठीक है, किस पे होता है chromosome? Very good Shiv Pathak, ठीक है भैया, ऐसे ही आप कमेंट का जवाब देते रहें तो बहुत अच्छा होगा। तो देखिए चलते हैं डाउन सिंड्रोम पर। लिखा डाउन सिंड्रोम है, कम होना, लेकिन यहाँ पे अधिक होना हो रहा है, है ना। तो देखिए ऐसा बताया गया कि जब मनुष्य में, मनुष्य के ऑटोसोम में, है ना भैया, 21वीं जोड़ी क्या होती है, वन पेयर से लेकर के हम डॉट डॉट 21वीं पेयर की बात करते हैं, है ना। जब मनुष्य के ऑटोसोम यानी 21वीं जोड़ी के क्रोमोसोम में क्या होता है कि एक क्रोमोसोम बढ़ जाता है। अब देखिए बढ़ क्यों जाता है, है ना, प्रश्न है ये कैसे बढ़ गया। बात होती है जब क्रोमोसोम सिनेप्सिस करता है, इनके छोटे-छोटे अणु से आपस में जुड़ते हैं तो इनके खंड क्या होते हैं, कभी-कभी डीएनए ज्यादा डुप्लीकेशन कर जाता है और ये आपस में आकर के जुड़ जाते हैं और इस तरह एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ जाता है। समझ रहे ना, एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम 21वीं जोड़ी में एक क्रोमोसोम बढ़ जाता है। ठीक है, 21वीं जोड़ी में जब एक बढ़ जाएगा तो हम इसे टू एन नंबर सेल कहेंगे, यानी 46 है, है ना, टू एन नंबर यानी टू एन प्लस वन हो जाएगा इक्वल टू फोर्टी सेवन, यानी डाउन सिंड्रोम में सैतालीस गुणसूत्र उपस्थित होते हैं, है ना। क्योंकि इक्कीसवीं जोड़ी में एक बढ़ जाता है तो टोटल आप नंबर हम टू एन नंबर से जानते हैं, है ना। टू एन नंबर और एन नंबर जानते हैं, तो टू एन नंबर होता है two N number plus one, एक बढ़ जाता है तो ये two N number equal to कितना होता है फोर्टी सिक्स, तो फोर्टी सिक्स वन कितना हो जाएगा फोर्टी सेवन, तो सैतालीस गुणसूत्र इसमें बच्चों में आ जाता है। तो बच्चे में जो सैतालीस गुणसूत्र आ जाता है पूरे बॉडी के सेल में आ जाता है। बात समझते हैं ना, जैसे हम लोगों के शरीर में 46 होता है तो उसी प्रकार जो इस रोग से ग्रसित तो होता है उसमें 46, प्रत्येक सेलों में 46 क्रोमोसोम आ जाता है। तब उस दशा में हमने कहा जब मनुष्य में क्रोमोसोम घटता या बढ़ता है या उसमें कुछ परिवर्तन होता है तो एक डिजीज यानी सिंड्रोम हो जाता है, है ना। सिंड्रोम का मतलब कई अंग प्रभावित होने लगते हैं। तो इसमें देखिए तो बताया गया जब सैतालीस हो जाता है तो जो बताया गया कि जो लड़का होता है वो क्या होता है, बौना हो जाता है, उसका कद बौना, बौना देखे हैं, उसका कद छोटा हो जाता है, ठीक है, जीभ जीवा मोटी हो जाती है, ठीक है, आंख, आंख क्या होती है, आंख की बात करते हैं तो आंख तिरछी हो जाती, तिरछी, तिरछी हो जाती है और मंगोलियन की तरह दिखाई देने लगती है, बड्डी बड्डी आंखें मंगोलियन की तरह ऐसे, ठीक है। तो आंख तिरछी और मंगोलियन की भांति दिखाई देने लगती है। और ये क्या होते हैं, नपुंसक होते हैं, अर्थात ये क्या होते हैं कि अपने संतान की उत्पत्ति नहीं कर सकते हैं। तो इसे में आंख तिरछी होने की वजह से मंगोलियन जड़ता रोग भी कहा जाता है, ठीक है, मंगोलियन जड़ता रोग भी कहा जाता है। अधिकांश ये लोग क्या होते हैं कि सत्रह अठारह वर्ष में अधिकांश मर जाते हैं, इनकी मृत्यु हो जाती है। ऐसे लोगों की कुछ ही परसेंट, लगभग सात से आठ परसेंट लोग चालीस वर्ष तक जीते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे लोग कितने कितने साल तक, सत्रह अठारह साल के लगभग इनकी मृत्यु हो जाती है। और अधिकांश लोग यानी लगभग सात से आठ परसेंट लोग चालीस साल के आयु तक ये लोग जीते हैं, ठीक है। तो इसे कहते हैं डाउन सिंड्रोम। तो इसके लक्षण भी लिख सकते हैं, कैसा होता है और किस क्रोमोसोम के गड़बड़ी पर होता है। तो इक्कीसवीं जोड़ी के क्रोमोसोम जब एक अधिक हो जाता है तब होता है, ठीक है। चलिए आगे, दूसरा है टर्नर सिंड्रोम।
इन तीन सिंड्रोमों में से कोई ना कोई एक पूछा जाता है, ठीक है। तो दूसरा क्या है? टर्नर, टर्नर्स सिंड्रोम, ठीक। टर्नर सिंड्रोम कमेंट करके बता सकते हैं बाहर वाले बच्चे यदि उनको समझ में आ रहा है, अन्यथा आगे चलते हैं हम लोग। टर्नर सिंड्रोम, देखिए टर्नर सिंड्रोम क्या होता है, तो इसमें बताया गया कि सेक्स क्रोमोसोम में, सेक्स क्रोमोसोम में सेक्स क्रोमोसोम कौन सा होगा? तेईसवीं जोड़ी वाला, है ना भैया, तेईसवीं जोड़ी वाला। यानी लिंग क्रोमोसोम में क्या होता है कि कभी-कभी क्या होता है कि एक क्रोमोसोम क्या हो जाता है, घट जाता है। One pair, two pair, three pair, four pair, dot dot twenty three pair. तो इसमें एक क्रोमोसोम कट यानी कम हो जाता है। तो अब एक क्रोम-, क्रोमोसोम के कम होने से ये हो जाएगा two N minus one equal to forty five, अर्थात इसमें 45 क्रोमोसोम ही उपस्थित होते हैं, ठीक है। कितना? 45 क्रोमोसोम उपस्थित होते हैं, वेरी गुड, ठीक है। 45 क्रोमोसोम उपस्थित होते हैं। अब 45 देखिए इसमें क्या होता है, एक क्रोमोसोम क्या होता है, जब इसके मॉलिक्यूल क्रोमोसोम के अलग-अलग होते हैं तो कुछ जो होते हैं, ठीक है, साइटोसोल में वो क्या होता है, विलीन हो जाते हैं या घुल जाते हैं। तो इसमें 45 ही क्रोमोसोम 45 आता है। तो इस दशा में जो स्त्रियां होती हैं, क्या स्त्री जो होती है वो क्या होती है कि उनका भी कद छोटा हो जाता है और क्या होता है, स्तन, स्तन ग्रंथि का कम विकसित हो जाते हैं, अर्थात मिल्क प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं। दूसरी बात ओवरी, ओवरी क्या होता है, अनडेवलप हो जाता है, ओवरी भी अनडेवलप हो जाता है, जिससे उनके शिशु या एमसी मानसिक चक्र भी नहीं चलती है, ठीक है। तो इसमें भी स्त्रियां नपुंसक हो जाती हैं। तो ये 45 क्रोमोसोम के गड़बड़ी, अर्थात इसमें एक क्रोमोसोम की गड़बड़ी पर अनुपस्थिति में ऐसा होता है, ठीक है ना। तो ये लक्षण है। और ऐसे आप किसमें बात करेंगे, सेक्स क्रोमोसोम अर्थात लिंग क्रोमोसोम की बात करेंगे कि लिंग क्रोमोसोम में एक क्रोमोसोम की कमी आ जाती है, ठीक है। आगे चलते हैं, तीसरा है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। क्वेश्चन का आंसर तुरंत दीजिए। आगे चले हम, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम।
क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, बताइए भैया तुरंत कौन सा टॉपिक चल रहा है भैया? टॉपिक जो चल रहा है वो अनुवांशिक, ठीक है, अनुवांशिक का चैप्टर है, सिंड्रोम चल रहा है, बार बार सिंड्रोम का नाम लिया जा रहा है, तब पर भी आप पूछ रहे हैं, ठीक। कमेंट करके बताइए जल्दी से क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम क्या होता है। चलिए आगे बताते रहिएगा आप लोग। देखिए क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम बताया जाता है जब कभी, ठीक है, जब कभी ऐसा होता है कि लिंग क्रोमोसोम, ठीक है, लिंग क्रोमो, लिंग क्रोमोसोम में, ठीक है, वन पेयर्स, टू पेयर्स या थ्री पेयर्स के रूप में ये बढ़ने लगते हैं, ठीक है। टू एन नंबर यानी one pair, three N, four N, यानी पेयर्स जोड़े जैसे एक्स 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 वाई ऐसे बढ़ने लगता है, ठीक है, पेयरिंग में बढ़ने लगता है। वेरी गुड, ठीक है, ठीक है, एलियन हंटर साहब बढ़िया है। एक्स एक्स वाई, ठीक है, यानी ये पेयरिंग में बढ़ा two N three N four N यानी पेयर में बढ़ने, जब कभी लिंग क्रोमोसोम में एक पेयरिंग होने लगता है, यानी पेयर में बढ़ने लगता है, तब क्या होता है कि संतानों में ये विकृति उत्पन्न हो जाती है, अर्थात बीमारियां आ जाती हैं। इस बात को समझेंगे कैसे, X X X X X X, अब यहाँ पे देखिए तेईसवीं जोड़ी एक्स एक्स वाई, जैसे इसको ले लीजिए। अब देखिए भैया ऐसा होता है ना, तो यहां तक हम बात करें, यहां तक तो यानी ये यहां तक यानी छियालीस क्रोमोसोम, यहाँ पे ये एक ये ट्रिपलिंग जोड़ा में बना है। जब ये ट्रिपलिंग जोड़ा देखिए यहाँ पे ट्रिपल जोड़ा में ऐसे आया है, तो यहाँ तक तो पैंता छियालीस क्रोमोसोम उपस्थित हो गए हैं, अर्थात वो छियालीस क्रोमोसोम उपस्थित यहाँ तक तो स्त्री ही होगी, है ना, स्त्री का रूप वो ले ही लेगी, है ना, स्त्री का रूप ले लेगी। लेकिन एक वाई एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आने के कारण एक वाई भी क्रोमोसोम आ गया, एक्स्ट्रा है, अलग से एक क्रोमोसोम है, तो कुछ पुरुष जैसे लक्षणों भी उसमें दिखाई देंगे, अर्थात स्तनों का विकास होगा और उसके साथ दाढ़ी मूछों का भी विकास होगा। लेकिन इसमें जो स्त्रियां और पुरुष होते हैं दोनों नपुंसक ही होंगे, ठीक है। यानी ये क्या बताएगा, यानी दोनों रूप ले रहा है, स्त्री का भी यानी छियालीस क्रोमोसोम तक तो स्त्री का रूप लेगा, क्योंकि ये छियालीस क्रोमोसोम तक स्त्री बनेगी, बट एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम वाई आने पर, ठीक है, क्या होगा कि पुरुष की भांति भी कुछ लक्षण आएंगे, तो स्त्री और पुरुष दोनों लक्षण इसमें दिखाई देंगे, लेकिन दोनों क्या होंगे, नपुंसक ही होंगे, ठीक है। तो इसे कहते हैं इसको कहेंगे कि भैया क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। ठीक है, अब आगे तो देखिए इन तीनों सिंड्रोम में से एक निश्चित रूप से पूछा जाता है या ऑब्जेक्टिव टाइप भी पूछा जाता है कि इसमें किसमें कौन से सिंड्रोम में कितने क्रोमोसोम उपस्थित होते हैं। जैसे अभी हम लोग यदि हम देखें आगे चल के तो आपको दिखाई देगा, जब चैप्टर को समाप्त होने पर एक्सरसाइज अभ्यास को करेंगे तब आपको दिखाई देगा। अगला है बार बॉडीज, बार बॉडीज हिंदी में कहते हैं बार काय। ठीक, यदि बार बॉडीज किसी को पता है तो कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए देखिए, आप इस बात को समझिए। ठीक, अभी हम लोग आगे चलेंगे। और दूसरी बात यह है कि ये चैप्टर समाप्त हो चुका है और आप लोग अभ्यास करेंगे। अभ्यास करने के बाद हम लोग जब नेक्स्ट क्लास में आएंगे तो दूसरा अध्याय चालू करेंगे। ठीक है, तो बार बॉडीज बताइए क्या होता है। ठीक, अभी देखिए बार बॉडीज क्या है, बार बॉडीज पे हम आएंगे तो देखिए बात क्या हुई, 1949 की बात है। एक वैज्ञानिक बार और बैट्रम, बर्ट्रम, ठीक है, बार और बैट्रम वैज्ञानिकों ने देखा कि जो इन्होंने बिल्लियों के सेल में देखा तो बिल्लियों के सेल के जो केंद्रक है, केंद्रक के केंद्रक कला, ये केंद्रक है ना भैया, ये केंद्रक है सेल के अंदर, ये होता है केंद्रक कला यानी केंद्रक झिल्ली, है ना। केंद्रक कला से जुड़ा हुआ एक गाढ़ा पदार्थ उन्होंने देखा, ठीक है ना। केंद्रक कला से देखा कि एक गाढ़ा पदार्थ होता है, यहाँ पे स्टेनिंग रंजक पदार्थ उन्होंने देखा। फिर बाद में इनको पता चला कि ये रंजक पदार्थ जो होता है एक्स एक्स क्रोमोसोम का ही एक अक्रियाशील क्रोमोसोम ही होता है, ठीक है। और इन्होंने ये समझा कि ये जो क्रोमोसोम होता है, ठीक है, ये जो क्रोमोसोम होता है अक्रियाशील होता है और ये सभी किसमें होता है, स्त्रियों में होता है, यानी सभी फीमेल में होता है, ठीक है, सभी फीमेल में सेलो, फीमेल के सेलों में ये उपस्थित होता है। अब देखिए दूसरी बात, अब जब इसकी डिस्कवरी हुई तब इसका सेक्स डिटर्मिनेशन में इसका यूज किया गया, यानी भ्रूण यानी एम्ब्रियो चेकअप में किया गया। जैसे भ्रूण चेकअप में क्या किया जाता है, ठीक है, भ्रूण चेकअप में क्या किया जाता है कि गर्भावस्था के समय ही, गर्भावस्था के समय ही बता दिया जाता है कि आने वाली संतान लड़का होगा या लड़की होगा, ठीक है। तो इसमें देखिए ये कानूनी अपराध है, ये बैन है। अगर भारत में कोई डॉक्टर ऐसा चेकअप करते हुए पाया जाता है तो उसे पाँच साल की सजा, पचास हजार का जुर्माना है। यदि कोई व्यक्ति चेकअप करवाते हुए पकड़ा जाता है, ठीक है, तब उसको जेल हो जाती है। बात क्या है, बात समझिए। बात इसलिए है क्योंकि ये चेकअप करवाना भ्रूण हत्या का कारण बन गया था। अर्थात कोई भी दुनिया का इंसान ये नहीं चाहता है कि, बहुत कम लोग ही चाहते हैं कि मेरे घर में एक नन्ही परी आए। सभी लोग पहलवान को जन्म देना चाहते हैं, है ना भैया। तो भ्रूण हत्या का कारण यही होता है, तो इसलिए इसको बैन है। तो ये एम्ब्रियो के भ्रूण की स्थिति में इसका चेकअप किया जाता है। ऐसे कैसे किया जाता है, बस समझिए। तो बताया गया कि भ्रूण के चेकअप में कैसे करते हैं, तो भ्रूण में देखते हैं कि यही बॉर बॉडीज यदि सेलों में उपस्थिति है, बॉर बॉडीज यदि सेल में उपस्थिति है तो बताया गया कि जो भ्रूण पल रहा है वो क्या है, फीमेल है। क्या है, फीमेल है। यदि बॉर बॉडीज का अनुपस्थिति है तो बताया जाता है वो मेल है, ठीक है। तो आप लोग इसको देखेंगे और जो आपका एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज भी करेंगे, ठीक है। एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन है उसका आंसर अभी आप देंगे, ठीक है। मैं आपसे एक्सरसाइज पूछता हूं और एक्सरसाइज का क्वेश्चन पूछता हूं, आप लोग जवाब दीजिएगा, ठीक है। देखिए ये चैप्टर समाप्त हो गया है। यदि आपको कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक। अगला जो चैप्टर होगा वंशागत का आणविक सिद्धांत, अर्थात हम लोग पढ़ेंगे डीएनए और आरएनए, है ना। डीएनए क्या होता है, बहुत ही सिंपल भाषा में हम लोग पढ़ेंगे। तो डीएनए अगला चैप्टर रहेगा, लेकिन कुछ एक्सरसाइज का क्वेश्चन हम कर लेते हैं और आप उसका जवाब भी दीजिए, ठीक। तो चलते हैं एक्सरसाइज में हम लोग।
पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन का जवाब कैसे? पहला क्वेश्चन है, मेंडल द्वारा, अपना फोन दीजिए तो कमेंट पर। मेंडल द्वारा प्रयोग के लिए मटर के पौधे चुनने से क्या लाभ होता है, है ना। पहला क्वेश्चन है मेंडल द्वारा, है ना, मेंडल द्वारा पहले एनसीईआरटी क्वेश्चन है, मेंडल द्वारा प्रयोगों के लिए मटर के पौधे चुनने से क्या लाभ है? क्या लाभ हुआ भैया, कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो क्या लाभ होता है ये बात हम आपको शुरुआत में ही बताएं कि पाइसम सटाइवम मटर और गार्डन प्री को क्या किया, सेलेक्ट किया उन्होंने, और उन्हें उन्होंने उसमें क्वालिटी देखी थी, उन्होंने उस पौधों में क्वालिटी देखी, उन्होंने देखा कि फसली होते हैं, अधिकांश हर स्थान पे इसको हम बो सकते हैं, और दो से तीन महीने में ये क्या होता है, जनरेट होता है। दो से तीन महीने में ये इसका हम क्या करते हैं, बीज को प्राप्त करते हैं। और इसमें सबसे बड़ी क्वालिटी सात अनुवांशिक लक्षणों वाले देखे थे ना, सात अनुवांशिक लक्षणों वाले इन्होंने क्या देखा था, लक्षण देखा था, जो एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ियों में प्योर ब्रीडिंग यानी शुद्ध नस्ली के रूप में चले ही जाते हैं, ठीक है। दूसरा है, ठीक है, वेरी गुड शिव पाठक, सात अनुवांशिक लक्षण विसर्गी, वेरी गुड, विसर्गी माने विपरीत लक्षण वाले, आपने सही जवाब दिया। आराधना यादव जी क्या कह रही हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है डिफरेंट बिटवीन, भेद करना है आपको, डिफर करना है, प्रभाविता और अप्रभाविता, है ना भैया, प्रभाविता और अप्रभाविता को बना बताना है, यानी डोमिनेंसी और रिसेसिव। क्या होता है डोमिनेंसी और रिसेसिव? नए नए पौधे आते हैं, ठीक है। प्रभाविता और अप्रभाविता क्या होता है, दो तुलनात्मक लक्षणों में से जब संकर कराया जाता है तो F1 पीढ़ी में से जो लक्षण F1 पीढ़ी में दिखाई देते हैं उस लक्षण को प्रबल लक्षण कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, प्रबल लक्षण कहते हैं। और मेंडल के इसी इसी प्रयोग को प्रभाविता का नियम कहते हैं। दूसरी बात, दो तुलनात्मक लक्षणों में से जो लक्षण नहीं दिखाई देते हैं F1 पीढ़ी में यानी फर्स्ट जनरेशन में, उसे अप्रभाविता या अप्रभावी लक्षण कहते हैं, इसे अप्रभाविता का नियम कहते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, इसी में डिफरेंट बिटवीन भेद करना है, आप तुरंत जवाब देंगे। समयुग्मनजी और विषमयुग्मनजी। समयुग्मनजी मतलब होमोजाइगस और हेट्रोजाइगस, डिफरेंट बिटवीन तुरंत कमेंट करके बताएंगे, ठीक है।
तो तुरंत कमेंट करके बताइए भैया। तो देखिए समयुग्मजी क्या होता है, जब कभी एक सेम एक इक्वल एलील के जोड़ी होते हैं, है ना, समयुग्मजी कहलाता है। जब कभी डिफर डिफर डिफ अलग अलग युग्मजी के जोड़े होते हैं, जैसे कैपिटल टी कैपिटल टी दोनों में एलील जीन है, लेकिन ये दोनों सेम जीन के जोड़े हैं, एलील सेम जीन के जोड़े ही है, तो इसे हम समयुग्मजी, स्मॉल टी स्मॉल टी ये भी समयुग्मजी है, कैपिटल टी स्मॉल टी ये भी समयुग्मजी है, है ना। ऐसे हम लोग समझ सकते हैं। दूसरी बात, दूसरी बात हम आते हैं, जैसे हम बात करें आर आर तो ये समयुग्मजी है, आर और स्मॉल आर ये क्या है, विषम युग्मनजी है, स्मॉल आर स्मॉल आर ये क्या है, समयुग्मनजी है। तो ऐसे हम लोग समयुग्मनजी और विषम युग्मनजी को समझ सकते हैं, ठीक है। रोहित आर के बी चंदन भाई, कहाँ है चंदन भाई? हाँ समयुग्मनजी चंदन भाई है, चलो ठीक है तुम्हारे नाम पर। एक संकर और दुई संकर है ना भैया, मोनोहाइब्रिड और डाई हाइब्रिड क्या होता है, ठीक है, ठीक है, वेरी गुड शिव पाठक, ऐसे ही जवाब देते रहे और आगे बढ़ते रहे भविष्य में। एक संकर मोनोहाइब्रिड और डाई हाइब्रिड क्रॉस क्या होता है, बात बताइए मोनोहाइब्रिड और डाई हाइब्रिड क्रॉस की। तो देखिए इसमें बताया गया सात अनुवांशिक लक्षणों में से सात मेंडल के सात अनुवांशिक लक्षणों में से एक लक्षण, किसी एक लक्षण को तुलनात्मक वाले एक लक्षण को लेकर के क्रॉस कराने की विधि या मेथड को एक संकर का नियम या एक संकर कहते हैं। जबकि सात अनुवांशिक लक्षणों में से, सात अनुवांशिक लक्षणों में से दो लक्षणों को लेकर के जब मेंडल साहब ने आपस में उसमें संकरण कराए तब हम उसे क्या कहते हैं। चैप्टर का नाम भैया क्या है, अनुवांशिक है, है ना। अनुवांशिक कितनी बार बोले, हर बार अनुवांशिक बोल रहे हैं, आप ट्वेल्थ में नहीं पढ़ रहे हैं क्या भैया? हाँ, चंदन ड्रीम सी के बी इतना बड़ा नाम लिखे हो पग, पगला जाएँगे। हाँ, तो अनुवांशिक वाला चैप्टर है चैप्टर नंबर फाइव, ठीक है। आगे चलते हैं, चंदन भाई ड्रीम, you are very good. आगे चलते हैं तो तीसरा क्वेश्चन पे आते हैं। कोई द्विगुणित जीन छह स्थानों के लिए समयुग्मजी है, कितने प्रकार के युग्मक का उत्पादन संभव है, बताइए। ठीक है, तुरंत जवाब दीजिए।
ठीक भैया, तो देखिए आप लोग आपस में बात ना करिए, तो फिर या तो फिर बताइए सर आपका नाम क्या है भैया, उसमें लिखा रहता है, जब वीडियो चलाते हो एंड करते तो उसमें लिखा रहता है बहुत प्यारा सुनहरे शब्दों में, हाँ हमारा नाम, फिर भी आप नहीं देख रहे हैं। ठीक है, हाय सर, चलिए ठीक है सर, हाय आपको भी। ठीक है, चलिए हम लोग चलते हैं, फिर अगले क्लास में मिलेंगे, तब तक एक्सरसाइज आप लोग पूरा कर लीजिए, बहुत सिंपल सिंपल है। फिर अगला क्वेश्चन है, एक संकर क्रॉस का प्रयोग करते हुए प्रभाविता के नियम की व्याख्या कीजिए। फिर परीक्षार्थ यानी टेस्ट क्रॉस की परिभाषा चित्र भी बनाना है, मैंने बताया है। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो नहीं पढ़ाया गया नहीं समझाएगा। एक ही जीन स्थल वाले समयुग्मजी मादा विषमयुग्मजी नर के संकरण से प्राप्त, है ना, एक ही स्थान वाले समयुग्मजी समयुग्मजी वाले गैमेट लिखिएगा और विषम वाले नर बनाइएगा, उसमें जीनोटाइप आप पनेट वर्ग बना करके दर्शाना है। पनेट रूल आपको बताया गया है, जो गैमेट लिखेंगे गोल में लिखेंगे, है ना, ऐसे बताया गया था ना भैया, ऐसे। और जो आप जीनोटाइप फिनोटाइप लिखेंगे वो वर्ग में लिखेंगे, ये यहाँ पे गोल पे लिखेंगे, ठीक है। और जो जीनोटाइप फिनोटाइप लक्षण वाले होंगे उसे हम वर्ग में लिखेंगे, ठीक है। फिर देखिए पीले बीज वाले लंबे पौधे, वेरी गुड, ये वही बात है, है ना भैया, जो हम राउंड लिए थे, गोल पीले लिए थे, इसने करेक्टर लिया, पीले बीज वाले लंबे पौधे, है ना, बात तो दो ही लिया, उसमें क्रॉस करके क्या निकल रहा है उसको आप बता सकते हैं, बहुत सिंपल बात है। हमने राउंड और येलो लिया था, इसने क्या ले लिया, येलो और टाल ले लिया, ठीक है, ऐसे समझ सकते हैं। देखिए एक क्वेश्चन है बारहवां, है ना, इसमें देखिए आपको ब्लड वाला बताए थे कि शिशु का रुधिर ओ है, पिता का रुधिर ए है, है ना, माता का बी है, जनकों में जीनोटाइप मालूम करें और संतत में प्रत्याशित जीनोटाइप की जानकारी प्रदान करें। एकदम सिंपल भाई, वो आप जब जाएंगे इसमें हम ब्लड के बाद बताए हैं कि ब्लड में, ब्लड भी एक अनुवांशिक, बर्नस्टीन ने बताया था कि ब्लड भी एक अनुवांशिक वाहक होता है और वो कैसे माता पिता में जाता है, ए, सॉरी, ए, कैसे माता पिता से संतानों में जाता है। तो इस बात को आप वहाँ पे थोड़ा वीडियो देख करके इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ठीक है, किन्हीं दो अलिंग सूत्री अनुवांशिक विकारों का ना, अलिंग सूत्री, जैसे अलिंग सूत्री मतलब जो बताए थे अभी, है ना, जैसे सिंड्रोम में देखे ना कि इस जोड़ी वाले अलिंग वो भी है, ठीक है। चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं अगली क्लास में, ठीक है। तब तक आप लोग इसको सॉल्व कर लीजिए, जो प्रॉब्लम हो कमेंट करके अगली क्लास में बता सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय। और दूसरी बात, इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्लास को आप शेयर नहीं करते हैं, इसलिए थोड़ा मन भी नहीं लगता है, ठीक है। ऐसे चलता रहे तो मन थोड़ा सा वो हो जाएगा और आप, हम भी परेशान, आप भी परेशान, ठीक है। इसलिए लाइक और शेयर जरूर करें।
Monday to Saturday.
Back to back classes.
Live from studio.
आज ही subscribe कीजिए Jay mahadev academy चैनल को।